चलो आगे बात करते हैं द्वित्व व्यंजन की, यानी डूबियस कॉन्सोनेंट्स। द्वित्व का मतलब देखो यहाँ पर एक व्यंजन ऐसा हो जो स्वर सहित हो और दूसरा जो है स्वर रहित हो। जब एक स्वर सहित व्यंजन का दूसरे समान स्वर सहित व्यंजन से मेल होता है तो उसे क्या बोलते हैं? द्वित्व व्यंजन। जैसे जैसे यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ दिल्ली, दिल्ली, दिल्ली में देखो एक आधा लॉ जिसको आप बोलते हैं, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, नीचे हलंत लगा दिया, और एक आपका क्या है, पूरा लॉ है, ठीक है। तो जो आधा लॉ है इसको बोलते हैं स्वर रहित, इसको क्या बोलते हैं? स्वर रहित, और इसको क्या बोलते हैं? स्वर सहित, स्वर सहित। ये स्वर रहित है, ये वाला लॉ स्वर रहित है, और ये वाला क्या है? स्वर सहित है। और इस ये स्वर सहित और स्वर रहित जब दोनों मिलते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? द्वित्व व्यंजन। यानी द्वित्व व्यंजन में क्या है, एक स्वर रहित, स्वर रहित व्यंजन का जब समान स्वर रहित, स्वर सहित व्यंजन से मेल होता है तो उसको क्या बोलते हैं? द्वित्व व्यंजन। ठीक है, दोनों समान, ये भी लॉ है, ये भी लॉ है, लेकिन एक क्या है, एक आधा है जिसको आधा बोलते हैं आप, उसको स्वर स्वर रहित, और दूसरा क्या है, ये एक स्वर सहित है। जब दोनों का मिलन होता है तो उसको क्या बोलते हैं? द्वित्व व्यंजन। ये प्रश्न पूछा हुआ है, देखा मैंने किसी पेपर में प्रश्न पूछा हुआ था कि निम्न में से चार शब्द थे, उसमें निम्न में से किस शब्द में द्वित्व व्यंजन का प्रयोग है, तो द्वित्व व्यंजन में क्या होगा? देखो जैसे दिल्ली है, ठीक है, दिल्ली में ये आधा लॉ है, ये पूरा लॉ है, यानी एक स्वर जिसको आधा बोल रहे हैं आप, ये स्वर रहित है और एक स्वर सहित है, है दोनों लॉ है यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर तो दिल्ली में क्या है? द्वित्व व्यंजन। और जैसे आप क्या लिखोगे? बिल्ली, बिल्ली में आएगा ना, यहाँ पर द्वित्व व्यंजन है। तो यानी द्वित्व व्यंजन क्या है? जब एक स्वर रहित व्यंजन का समान स्वर, देखो मैंने समान लिखा है, यानी वही समान, अगर लॉ यहाँ तो यहाँ, यहाँ क है तो यहाँ क, यहाँ ट है तो यहाँ ट। जैसे मिट्टी, मिट्टी लिखो, मिट्टी, मिट्टी लिखते हैं ना आप ऐसे मिट्टी, या इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, मिट्टी को मिट्टी आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आधा ट फिर पूरा ट ऐसे। इसका मतलब आधा ट, ये हलंत है तो आधा है, ठीक है, आधा ट है तो ऐसे भी आप लिख सकते हैं मिट्टी को। तो इस मिट्टी में भी कौन सा है, इसमें भी द्वित्व व्यंजन का प्रयोग है। चार शब्द दे देगा, उसमें से बोलेगा कि निम्न में से कहां पर द्वित्व व्यंजन है, तो द्वित्व व्यंजन इसमें, यानी एक आपका स्वर सहित होगा और दूसरा क्या होगा, स्वर रहित होगा, लेकिन कैसे होंगे दोनों समान, यदि ये ट है तो ये भी ट, यदि ल है तो ये भी ल है ना। ये क है, जैसे पक्का, पक्का कैसे लिखते हैं आप, लिखते हैं ऐसे पक्का, तो इसमें देखो ये क है, आधा क है, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, और ये क है, तो एक स्वर सहित है, एक स्वर रहित है, ये स्वर सहित है, है ना? लेकिन है दोनों समान। तो समान व्यंजन और एक स्वर सहित एक स्वर रहित, तो वहां पर क्या है, उसको बोलते हैं हम द्वित्व व्यंजन। धक्का, बच्चा, इसके उदाहरण है, जैसे धक्का, धक्का, धक्का आप ऐसे लिखते हैं, इसमें भी द्वित्व व्यंजन का प्रयोग है। बच्चा जब आप लिखेंगे बच्चा, इसमें भी क्या है, द्वित्व व्यंजन का प्रयोग है। देखो यहाँ पर भी एक का स्वर सहित है और एक स्वर रहित है, है ना, एक है ना स्वर सहित और एक स्वर रहित है, तो यहाँ पर द्वित्व व्यंजन का प्रयोग हुआ है। तो ये क्लियर हो गया आपका द्वित्व व्यंजन, प्रश्न पूछा हुआ है, ठीक है। तो चार ऑप्शन, चार शब्द दे देगा और आपसे पूछेगा कि निम्न में से किसमें द्वित्व व्यंजन का प्रयोग हुआ है। तो जहां पर समान व्यंजन एक स्वर सहित हो, एक स्वर रहित हो, दोनों का मिलन हो, वहां पर क्या होगा, द्वित्व व्यंजन होगा। इसके बाद है, आगे बढ़ते हैं थोड़ा, संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर, संयुक्ताक्षर। अब देखो ये द्वित्व व्यंजन था, लेकिन यहां पर क्या है, ये संयुक्ताक्षर है। जैसे आपका मैं लिख रहा हूं कुम्हार, मैंने कुम्हार लिखा, इसमें म देखो, ये जो आधा म, इसको आप ऐसे लिखेंगे, हलंत लगा देंगे नीचे, और यहां पर क्या है, ह है। देखो ये आधा म ह के साथ लगा हुआ है, ह के साथ जुड़ा हुआ है। आधा म जो स्वर सही, स्वर रहित म है, वो क्या है, स्वर सहित ह के साथ जुड़ा हुआ है, तो इसको हम बोलते हैं संयुक्त अक्षर। ये जो है दोनों किससे बने हुए हैं, इसको हम बोलते हैं एक म से और ह से, दोनों के मिलन से बना है, इसको हम क्या बोलते हैं, संयुक्त अक्षर। ये जो म है ये क्या है, ये स्वर रहित है, स्वर निकल गया इसमें से, अ निकल गया, स्वर रहित व्यंजन है। और ये क्या है, स्वर सहित, स्वर सहित व्यंजन है। ये स्वर सहित व्यंजन है, ह, ये स्वर रहित व्यंजन, ठीक है, लेकिन है डिफरेंट, ये भिन्न है, ये म है, ये ह है। जबकि इसमें क्या था, दोनों समान, अगर लौ यहां था तो यहां भी लौ था, है ना, यहां पर चौ है तो यहां भी चौ, यहां पर क है तो यहां भी क, यह समान समान व्यंजन थे। लेकिन इसमें क्या होगा, संयुक्ताक्षर में जो आपके व्यंजन होंगे वो क्या होंगे, डिफरेंट, दोनों भिन्न भिन्न होगा। इसमें भी एक स्वर रहित व्यंजन होगा, दूसरा जो है स्वर सहित व्यंजन होगा, लेकिन भिन्न भिन्न होगा, डिफरेंट होंगे दोनों। दोनों का जब मिलन होगा तो उसको बोलते हैं संयुक्ताक्षर। तो प्रश्न पूछेगा, चार शब्द दे देगा, प्रश्न पूछेगा निम्न में से कहां पर संयुक्ताक्षर का प्रयोग किया गया है, तो जैसे कुम्हार में। दूसरा देखो, क्या स्वागत में भी है स्वागत, स्वागत, इसमें है क्या संयुक्त अक्षर? जो ये स है, ये व के साथ लगा हुआ, देखो स्व स्व है ना, स्व। तो यहाँ पर देखो जो स है वो आधा है, आधे सौ को आप ऐसे लिख सकते हैं, और वह है ये पूरा है, दोनों भिन्न है, भिन्न में एक सौ एक वह है। ये स्वर सहित है और ये स्वर रहित है, दोनों का मिलन हुआ तो इसको हम बोलेंगे संयुक्ताक्षर। स्वागत में, स्वागत में सौ। इसी तरह से जैसे मैं लिख रहा हूं प्रकार, प्रकार लिखा, क्या ये जो प्र है क्या इसके साथ भी है क्या ऐसा कुछ? प्र में भी है क्या? आधा प क्या है, आधा कि पूरा है? आधा है। देखो प आधा है, र पूरा है। प्र में जो है, जो प है वो आधा है। इतने प्रश्न पूछ सकता है कि प्रकार में जो है, जो प है वो स्वर सहित है कि स्वर रहित है? तो प में जो है, जो प है वो स्वर रहित है, र क्या है, स्वर सहित है। ठीक है, तो यहां पर र है, यहां पर प है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इस प्र को बोलेंगे संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर क्लियर है? तो चार ऑप्शन आपके पास होंगे, तो संयुक्ताक्षर आपका क्लियर है, डाउट नहीं करना इसमें। इसे द्वितीय व्यंजन अलग है, इसमें समान होंगे, समान होंगे, एक आधा होगा एक पूरा होगा, लेकिन समान। और इसमें क्या होगा, संयुक्ताक्षर में दोनों डिफरेंट होंगे, एक स्वर सहित होगा एक स्वर रहित होगा, लेकिन दोनों क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। ठीक है, जैसे ये सौ है ये वह है, एक स्वर सहित एक स्वर रहित है, लेकिन दोनों डिफरेंट है, उसको बोलेंगे संयुक्ताक्षर। ठीक है, और जैसे प्यारा है, त्वचा है, प्यारा, अगर जैसे आप उदाहरण देंगे इसका प्यारा है ना, त्वचा, ठीक है, जैसे प्यारा में देखो ये लिखा आपने, लिखा इसमें देखो आधा पौ है और य, य पूरा है, तो ये क्या है, ये ये संयुक्त अक्षर का उदाहरण है। और यहां पर देखो त्वचा क्या है, द्वित्व व्यंजन का उदाहरण या संयुक्त अक्षर का उदाहरण है। त्वचा, त्वचा जो है किसका उदाहरण है, संयुक्त अक्षर का। देखो यहां पर तो, देखो तो और वह, तो जो है क्या है, ये आधा है और वह क्या है, पूरा है। तो एक स्वर सहित है, एक स्वर रहित है और दूसरा स्वर सहित है। तो संयुक्ताक्षर और द्वितीय व्यंजन, यहां से जो भी प्रश्न पूछेगा तो एक क्लियर, क्लियर है आपका, है ना, कोई कंफ्यूजन नहीं अब इसमें। संयुक्ताक्षर क्या है और द्वितीय व्यंजन क्या है वो मैंने आपको बता दिया। इसमें चार ऑप्शन होंगे, सही जगह जो है टिक करना है।